Hello students, welcome to MDPS Staying at Home Study Program. This is the lecture of third class of math subject and today we start our ninth chapter and the chapter name is multiplication. आज क्या हम मल्टीप्लिकेशन चैप्टर करेंगे। सो, इसमें क्या है multiplication of two digit number by a one digit number. First topic क्या है हमारा टू डिजिट नंबर को हमने क्या है वन डिजिट नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना है। जैसे एग्जांपल में दिया हमें multiply sixty eight by nine. Sixty eight को हमने क्या है नाइन के साथ मल्टीप्लाई करना है। सिक्सटी एट क्या है टू डिजिट नंबर है, किसके साथ मल्टीप्लाई करना है वन डिजिट के साथ, और नाइन क्या है वन डिजिट नंबर है। तो सबसे पहले क्या करेंगे इनको arrange the digits in the columns, इनको कॉलम्स में अरेंज कर लेंगे हम। तो हमने नीचे कर लिया, देखो सिक्सटी एट मल्टीप्लाई किसके साथ करना है नाइन के साथ, अरेंज कर लिया इसको कॉलम्स में। अब क्या है तो सबसे पहले जो हमारा नीचे जिसके साथ मल्टीप्लाई करना है उसको हम सबसे पहले क्या है जो वंस के प्लेस का डिजिट है उसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। वंस के प्लेस पर क्या है एट है, नाइन को सबसे पहले हम क्या है एट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। जो हमारा नाइन को एट के साथ मल्टीप्लाई करने पर आएगा उसको हम जो वंस का डिजिट होगा यहाँ लिख लेंगे और जो टेंस का डिजिट होगा उसको हम यहाँ पे कैरी में लिख लेंगे। तो लिखो फिर नाइन एट ज़ा कितना होता है सेवेंटी टू, वंस के प्लेस पर क्या है टू, टू हम क्या है यहाँ पे लिख लेंगे और जो टेंस के प्लेस पर है उसको यहाँ में कैरी में रख लेंगे सेवन को हम। अब सेकंड स्टेप क्या है, इस नाइन को हम किसके साथ सिक्स के साथ जो टेंस के प्लेस का डिजिट है उसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। सो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, जो कैरी था उसको हम प्लस कर देंगे plus seven, seven plus four eleven और one carry and five plus one six. तो हमारा आंसर कितना आया सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व, यही हमारा आंसर आया। हम और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हमने एग्जाम्पल ली यहाँ पे फोर सेवन को फाइव के साथ हमने मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं हम जो नीचे का डिजिट है उसको वन के प्लेस पर जो डिजिट है उसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। क्या है वो फाइव को हम सेवन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। सबसे पहले सेवन फाइव ज़ा कितना होता है थर्टी फाइव होता है। थर्टी फाइव में से फाइव है जो वंस के प्लेस का यो वो हमें यहाँ पे लिख देंगे। थ्री हमारा क्या आ जाएगा ये कैरी आ जाएगा थ्री। अब फाइव को हम क्या है फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे जो टेंस के प्लेस पर है। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी में थ्री जो हमारा कैरी था वो हम प्लस कर देंगे तो कितना बन जाएगा ट्वेंटी थ्री। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा टू हंड्रेड थर्टी फाइव।
ये था हमारा टू डिजिट को वन डिजिट के साथ मल्टीप्लाई करना। नेक्स्ट क्या है हमारा? थ्री डिजिट को वन डिजिट के साथ मल्टीप्लाई करना है। सो एग्जाम्पल भी हमें दिया, देखो multiply one hundred twenty three by eight, eight के साथ हमने मल्टीप्लाई करना है। वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री क्या है? थ्री डिजिट नंबर है। मल्टीप्लाई किसके साथ करना है? वन डिजिट के साथ। एट क्या है हमारा? वन डिजिट नंबर है। तो पहले जैसे हमने पहले किया था arrange the digits in columns, उनको हम क्या है कॉलम्स में अरेंज कर लेंगे। तो नीचे हमने क्या है इनको अरेंज कर लिया। वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री को एट के साथ हमने मल्टीप्लाई करना है, एट हमने नीचे लिख लिया। तो इसमें क्या है, सबसे पहले जैसे हम टू डिजिट का करते थे, एट को क्या है हम थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। फिर क्या है एट को टू के साथ मल्टीप्लाई करके नीचे लिखना है और फिर एट को वन के साथ मल्टीप्लाई करके नीचे लिखना है। सो, सबसे पहले एट को हम थ्री के साथ, एट थ्री ज़ा कितना होता है ट्वेंटी फोर, जो वंस के प्लेस का डिजिट है उसको हम क्या नीचे लिख लेंगे फोर। टू हमारा क्या आ गया कैरी, जिसको हम यहाँ पे लिखते हैं। अब एट को टू के साथ मल्टीप्लाई करना है इस टू के साथ, एट टू ज़ा सिक्सटीन, एट टू ज़ा सिक्सटीन, उसमें क्या है टू हमने प्लस करना है, sixteen plus two eighteen, eighteen का हमने जो वंस के प्लेस का डिजिट है वो यहाँ पे लिख लिया, जो वन था हमारा वो क्या आ गया हमारा कैरी आ गया, उसको हम ऊपर लिख लेंगे। अब इसी एट को हम इस वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, एट वन ज़ा एट और जो कैरी में था वन वो हम प्लस कर देंगे, is equal to eight plus one nine. तो हमारा आंसर क्या आ गया नाइन हंड्रेड एट्टी फोर। तो ये हमारा क्या आ गया आंसर आ गया। हम एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे हमने लिख दिया है यहाँ पे वन फाइव सिक्स को हमने फोर के साथ मल्टीप्लाई करना है। सो फर्स्ट क्या है, हम फोर को सिक्स के साथ, फिर फोर को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर फोर को वन के साथ करेंगे। सो करो फिर फोर को सिक्स के साथ, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का हमने ट्वेंटी फोर का जो वंस का डिजिट था वो नीचे लिख लिया, टू हमारा क्या आ गया कैरी आ गया, टू को हम यहाँ ऊपर लिख लेते हैं। अब फोर को फाइव के साथ, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी में हमने जो टू कैरी था वो प्लस कर दिया, twenty plus two twenty two. अब जो वंस का डिजिट था वो हमने यहाँ पे लिख दिया और ये टेंस का डिजिट वो क्या आ गया हमारा टू कैरी में आ गया टू। अब फोर को वन के साथ, फोर वन ज़ा फोर, फोर में टू हमने प्लस कर दिया, फोर प्लस टू कितना होता है सिक्स, तो हमने यहाँ पे सिक्स लिख दिया। तो हमारा आंसर क्या आ गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फोर। ये था हमारा थ्री डिजिट नंबर को जब हम वन डिजिट नंबर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा Multiplication of four digit number, four digit number by one digit number. अब क्या हमने फोर डिजिट नंबर को वन डिजिट नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना है। सो एग्जाम्पल क्या है हमारे पास, multiply two thousand three hundred twenty four by two. Two thousand three hundred twenty four क्या है, एक फोर डिजिट नंबर है और मल्टीप्लाई किसके साथ, वन डिजिट के साथ, और टू क्या है हमारा वन डिजिट नंबर है, इसके साथ हमने मल्टीप्लाई करनी है। सो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, उसको कॉलम्स में अरेंज कर लेंगे। सो, हमने यहाँ पे अरेंज कर लिया। Two thousand three hundred twenty four किसके साथ मल्टीप्लाई करना था, टू के साथ हमने नीचे लिख लिया। सो, जैसे पहले करते थे, पहले हम इस टू को इस फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इस टू को इस टू के साथ, फिर इस टू को इस थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इस टू को इस टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। सो करो, फोर टू को फोर के साथ किया, फोर टू ज़ा एट होता है। जो वंस का डिजिट था हमने यहाँ पे लिख लिया, कैरी में कुछ भी नहीं आया हमारे पास। अब इस टू को इस टू के साथ मल्टीप्लाई किया, टू टू ज़ा फोर, फोर का हमने फोर लिख दिया, कैरी फिर भी कुछ नहीं आया हमारे पास। अब टू को हमने थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया, टू थ्री ज़ा सिक्स, अब भी कुछ भी कैरी नहीं आया हमारा। अब टू को टू के साथ किया, टू टू ज़ा फोर, तो हमारा आंसर कितना आया, four thousand six hundred forty eight. So आज हमने क्या सीखा, टू डिजिट नंबर को वन डिजिट के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, फिर थ्री डिजिट को वन डिजिट के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, फिर फोर डिजिट को वन डिजिट के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। So here we complete our first lecture of this lesson. So thank you to our students.